आपको सिर्फ एक बाद बोलने के लिए कि कल बारा तारिक नवेंबर तिप्रा मौथा मास गैदरिंग करेगा अस्तबल ग्राउंड में ग्यारा बजे मैं आप सबको अपील करता हूँ, आप कहीं से भी हो, कंचनपूर से हो, साबरूम से हो, ख्वाई से हो, तेलियमुरा से हो, टाकरचला से हो, बिश्राम गंजो से हो, कहीं में भी तुप्रा से हो, कॉर्बुक से हो, अंपी से हो, किल्ला से हो, आप लोग आईए, आईए और ए सब को एक संग होकर हाथ में हाथ मिला कर हम अपना constitutional solution का डिमान रखेंगे मैं चाहता हूँ कि अगरतला में अस्तबल ग्राउन में कल 11 बजे हम सब एक संग शांती से mind my word शांती से हम मिलें बहुत लोग पहले अक्यूज करते थे कि हम लोग violently अपना demand रखते हैं road block it करते हैं बंद करते हैं लेकिन जब से तीपरा मौथा आया है हमने एक culture create किया है कि हम अपना point जो democratic है जो संभिधानिक है उसको शांती से रखेंगे हम violence का इस्तमाल नहीं करेंगे अपना point रखने के लिए हम बंदूक उठा कर अपना point रखने कर ये culture को बंद करना जाते हैं और इसी के लिए मैं शांती से सब को अपील करता हूँ कि कल आप आईए अस्तबल ग्राउंड में we will create history हम इतिहास बनाएंगे हम इतना बड़ा जमायत दिखाएंगे अगरतला को नहीं थ्रिपुरा को नहीं नहीं दिल्ली को कि आप हमारा समय आ चुका है हम अपना constitutional demand for our survival and existence के लिए अपने अधिकार के लिए किसी का अधिकार चीनने के लिए नहीं अपना अधिकार को strong करने के लिए हम कल ये mass gathering करेंगे कल ग्यारा बजे मैं अस्तबल ग्राउंड में आप सबसे बात करूंगा आप आईए और together एक संग होकर हम लोग एक नया इतिहास रचेंगे टिप्रा वारियर्स, YTF वारियर्स, TWF वारियर्स, TISF वारियर्स, तिप्रासा पीपल, Hindu, Muslim, Christians, Bengalis, Buddhists, anyone, you are most welcome for our rally tomorrow, हम शान्ती चाहते हैं, हम उन्नती चाहते हैं, हम वाइलिंस नहीं चाहते हैं, और इस कल के रैली में हम सब को दिखाएंगे कि आज का तिप्रासा शान्ती से अपना पॉइंट रख सकता है, मैं कल आपका इंतिजार करूंग मैं चाहता हूँ कि कल आप आएं, और हम एक संग, together, let us make history, बेलाईनो हम भाएं हर कहां